वंदे मातरम युवा साथियों, विशेषकर ऐसे युवा जो कॉलेज में अध्ययनरत है और जोधपुर संभाग से संबंधित है या जयनारायण व्यास विश्वविद्यालय से संबंधित है, उनके 2023 के जो मेन एग्जाम के फॉर्म है उसके संबंध में एक महत्वपूर्ण अपडेट है। पूरी जानकारी मैं इस वीडियो में दूंगा। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये जयनारायण व्यास की यूनिवर्सिटी की जो वेबसाइट है, इस पर यहाँ नोटिफिकेशन में यहाँ नीचे जाएंगे तो जनरल इंस्ट्रक्शन है, नोटिफिकेशन है। इसमें notification for regular exam form 2023 except semester six scheme, यहाँ से आप क्लिक करेंगे तो यहाँ इस तरह का जो ये पेज खुलेगा जिसमें सब्जेक्ट है notification for regular examination exam form 2023 except semester of scheme, यानी सेमेस्टर स्कीम के अलावा जितने भी है जो स्टूडेंट है रेगुलर एग्जाम के फॉर्म है वो भरे जा रहे हैं। अब यहाँ जो पीडीएफ है इसको आप जैसे यहाँ डाउनलोड करेंगे तो ये इस तरीके से जो पीडीएफ है वो डाउनलोड हो जाएगी। और ये पूरा नोटिफिकेशन आज यानी सत्ताईस बारह को ही जारी हुआ है। और क्या नोटिफिकेशन में क्या क्या तारीखें रहेंगी, क्या प्रोसेस रहेगा, वो पूरा मैं इस वीडियो में बताने का प्रयास करूँगा। तो आइए देखते हैं। विज्ञप्ति दिनांक सत्ताईस बारह दो हज़ार बाईस, जयनारायण व्यास विश्वविद्यालय जोधपुर और जोधपुर संभाग के जोधपुर, जैसलमेर, जालोर, पाली और बाड़मेर जिले के स्नातक और स्नातकोत्तर और डिप्लोमा वार्षिक पद्धति के पाठ्यक्रमों और बीए, बीएड, बीएड और बीए बीएड यानी इंटीग्रेटेड बीएड चार साल वाली बीएससी बीएड और सेमेस्टर प्रणाली को छोड़ करके, यानी जो बीएड और बीए बीएड जो भी बीएससी बीएड है, यानी बीएड से रिलेटेड जो है उनके जो फॉर्म है वो अलग से भरे गए हैं, पहले काफ़ी पूर्व भरे जा चुके हैं। इनको छोड़ करके जो रेगुलर जो है स्नातक और स्नातकोत्तर है, यानी जैसे बीए, एमए, एमएससी, बीएससी के जो भी फॉर्म है और डिप्लोमा के जो फॉर्म है, नियमित विद्यार्थियों को सूचित किया जाता है कि वर्ष 2023 की आयोजित विभिन्न परीक्षाओं में सम्मिलित होने हेतु इच्छुक परीक्षार्थी अपना ऑनलाइन आवेदन पत्र ड्यू पेपर सहित, यानी अगर कोई गत साल का पेपर ड्यू है तो वो भी इसमें साथ में फॉर्म भरा जाएगा। विश्वविद्यालय की जो वेबसाइट है W W dot J N U dot E D U dot in पे दिनांक 30 दिसंबर 2022 से भरे जा सकते हैं, यानी शुरू होंगे। तो अभी जैसे तीन दिन का समय है, तीन दिन के बाद में फॉर्म शुरू होंगे और विभिन्न परीक्षाओं के शुल्क के साथ ऑनलाइन आवेदन और प्रिंटेड आवेदन हार्ड कॉपी जमा कराने की जो तिथियां हैं वो निम्नानुसार रहेगी। यानी कब तक आपको फॉर्म जमा कराना है, पूरा प्रोसेस इसमें आपको बताऊंगा। तो ऑनलाइन आवेदन करने की अब ये एक विशेष ध्यान ये रखें कि ये जैसे इसमें लिखा हुआ है कि नियमित विद्यार्थियों के लिए, तो ये विशेष आप ध्यान रखें, बिना विलंब शुल्क के 30 जनवरी 2023 तक, यानी पूरा महीना तीस, तीस दिसंबर से लेकर के 30 जनवरी तक, या पात्रता परीक्षा परिणाम घोषित होने के 15 दिन तक, या पात्रता परीक्षा का मतलब हो गया कि अगर जैसे आप सेकंड ईयर का फॉर्म भरना चाहते हैं और फर्स्ट ईयर का अगर रिजल्ट नहीं आया है तो जब भी रिजल्ट आएगा उसके 15 दिन के अंदर अंदर आप फॉर्म भर सकते हैं, चाहे वो तारीख 30 जनवरी के बाद की हो, तब आपको कोई विलंब शुल्क नहीं देना पड़ेगा। और प्रिंटेड जो आवेदन पत्र है, यानी जो भी आप ऑनलाइन फॉर्म भरेंगे उसकी जो प्रिंटेड कॉपी होगी, हार्ड कॉपी होगी, वो आपको संबंधित अपने जो महाविद्यालय है उसमें जमा करानी पड़ेगी, क्योंकि ये रेगुलर स्टूडेंट के लिए तो उनको पता है कौन से महाविद्यालय में करानी है, तो वो 2 फरवरी तक आपको जमा करानी है, यानी 30 जनवरी तक आपको ऑनलाइन फॉर्म भर लेना है और उसके बाद में 2 तारीख तक, यानी जैसे ही आप फॉर्म भरें कॉलेज में जाकर के जमा करा लें और 2 फरवरी तक अनिवार्य रूप से इसको जमा कराना है।
इसके बाद में 30 जनवरी के बाद में पंद्रह रुपये का विलंब शुल्क सहित चौदह फरवरी 2023 तक या पात्रता परीक्षा परिणाम घोषित होने के 25 दिन तक आपको पचास रुपये का एक्स्ट्रा शुल्क देना पड़ेगा। तीस जनवरी के बाद अगर फॉर्म भरते हैं तो और उसके लिए आपको सोलह जनवरी तक, सोलह जनवरी 2023 तक आपको प्रिंटेड जो आवेदन पत्र हार्ड कॉपी है वो जमा करानी है। इसके अलावा दुगने परीक्षा शुल्क के संबंध, यानी जो भी शुल्क है उससे दो गुना, यानी उसका डबल शुल्क है, उसके द्वारा आप चौदह फरवरी के बाद से लेकर के, यानी पंद्रह फरवरी से लेकर के इक्कीस फरवरी तक या पात्रता परीक्षा परिणाम घोषित होने के पैंतालीस दिन तक आप है दुगने शुल्क के साथ में ये ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। और उसकी जो प्रिंटेड कॉपी है वो तेईस फरवरी तक आपको अनिवार्य रूप से जमा करानी है। और चौगुने शुल्क के सहित, यानी फिर भी अगर आप नहीं भर पाते हैं तो चार गुना शुल्क के साथ में अट्ठाईस फरवरी तक, यानी इक्कीस फरवरी के बाद से, यानी बाईस से लेकर के अट्ठाईस के बीच में आप या पात्रता परीक्षा परिणाम होने के साठ दिन तक आप चार गुना शुल्क के साथ में आवेदन जमा करा सकते हैं, ऑनलाइन भर सकते हैं। और उसके बाद में दो मार्च तक आपको ये आवेदन जमा कराना है। तो ये महत्वपूर्ण टाइम जो शेड्यूल है वो आप जरूर ध्यान रखें। इसके अलावा आगामी तिथियों, परीक्षा शुल्क और परीक्षा से संबंधित अन्य आवश्यक विस्तृत जानकारी जयनारायण व्यास विश्वविद्यालय की जो वेबसाइट है W W dot J N U dot E D U dot in पर उपलब्ध रहेगी। ये वेबसाइट जैसे अभी मैंने चेक किया था तो अभी ये थोड़ी काम नहीं कर रही है, हो सकता है तीस तारीख से इसमें एग्जाम के फॉर्म शुरू होंगे तो इस पर थोड़ा काम चल रहा होगा। तो जब भी ये तीस तारीख से शुरू हो जाएगी तब इस पर सारा जो भी अन्य जो भी जानकारी है, परीक्षा शुल्क वगैरह उसके बारे में जानकारी मिल जाएगी। आवेदकों को वेबसाइट पर विभिन्न परीक्षाओं हेतु अलग अलग आवेदन प्रारूप जो उपलब्ध होंगे, यानी आप जिस कैटेगरी के आवेदन भरना चाह रहे हैं, जिस एग्जाम का भरना चाह रहे हैं वो आप जहाँ से सेलेक्ट करें। और आवेदक जिस परीक्षा में आवेदन करना चाहता है उस परीक्षा या प्रारूप को चुनें, जैसे मान लो बीएससी या एमए है या ग्रेजुएशन है, पोस्ट ग्रेजुएशन है या जो भी है। और ऑनलाइन परीक्षा आवेदन पर करके ऑनलाइन प्रस्तुत सबमिट करने के पश्चात परीक्षा आवेदन पत्र और शुल्क जमा कराने हेतु चालान का प्रिंट कर लें, यानी शुल्क है वो चालान के रूप में जमा होगा। और आवेदन शुल्क जमा कराने से पूर्व आवेदन पत्र की प्रिंट प्रति को सावधानी से अवलोकन कर लें। एक बार देख लें कि आपने जो भी आवेदन भरा है उसमें नाम कि अपने फादर के नाम की, मदर के नाम की या डेट ऑफ बर्थ वगैरह जो भी स्पेलिंग वगैरह है या डेट्स वगैरह है वो एक बार आप चेक कर लें और एक बार आश्वस्त हो जाएं कि आपने जो भी डिटेल्स भरी है वो सही भरी है। क्योंकि कई लोगों को ऐसी समस्या होती है कि जो दसवीं बारहवीं के रिकॉर्ड में नाम अलग होता है और कॉलेज में अगर थोड़ा सा भी फर्क हो गया तो आपके बाद में समस्या आएगी। तो ये जांच लें और कि सभी प्रविष्टियाँ सही है और यदि सुधार की जरूरत है तो दूसरा आवेदन भरें, यानी उसको फाइनल सबमिट नहीं करें। आप शुल्क जमा तब तक नहीं करें जब तक आप आश्वस्त नहीं हो कि आपका फॉर्म है वो सही भरा हुआ है। और अग्रेषण केंद्र से आवेदन जाँच करने के पश्चात ही शुल्क जमा कराएं। और जैसे आप फॉर्म भरें उसकी प्रिंट निकालें और उसके बाद में अग्रेषण केंद्र वहाँ एक बार चेक करवा लें, उसके बाद शुल्क जमा कराएं। ये थोड़ा सा अलग प्रोसेस है, यानी कि आपको सीधे ही पेमेंट नहीं करना है, पहले आपको जो भी फॉर्म है उसको भरना है, उसकी प्रिंट लेनी है और अग्रेषण केंद्र जहाँ भी आपका महाविद्यालय है वहाँ भी एक बार चेक करवाना है और वहाँ से चेक करने के बाद ओके हो जाए तब आपको आवेदक को बैंक ऑफ बड़ौदा या बैंक ऑफ जो आईसीआईसीआई बैंक है या अन्य बैंकों की नेफ्ट या आरटीजीएस जो नेट बैंकिंग की सेवाएं हैं या डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, किसी भी ऑनलाइन भुगतान से आप शुल्क जमा करा सकते हैं।
शुल्क जमा कराने के पश्चात आवेदक विभिन्न तिथियों के अनुसार आवेदन की प्रिंट प्रति यानी हार्ड कॉपी है के साथ शुल्क जो जमा कराएं उसकी प्रति और अन्य जो भी आवश्यक दस्तावेज है या उसके द्वारा आवेदन की जा रही परीक्षा हेतु आवेदक की अर्हता प्रदान करने वाली परीक्षा से संबंधित आवश्यक शैक्षणिक दस्तावेज की मूल और स्वप्रमाणित प्रतियां और उसके वर्ग से संबंधित आवश्यक दस्तावेजों की स्वप्रमाणित प्रतियों सहित विश्वविद्यालय से संबंधित संकायों, महाविद्यालयों में कार्यालय समय अनुसार जमा करा सकते हैं। अब एक बार इसको मैं थोड़ा सा आपको डिटेल समझा दूं कि जैसे पहले आपको फॉर्म भरना है ऑनलाइन, उसके बाद उसका प्रिंट निकालना है, आपको जो भी आपका कॉलेज है, अग्रेषण केंद्र है, वहाँ चेक करवाना है और वहाँ से ओके होने के बाद में आपको शुल्क जमा कराना है। और शुल्क जमा कराने के बाद में जो फॉर्म की जो हार्ड कॉपी है, शुल्क जमा कराने की जो भी रसीद है, जो प्रिंट है वो, और इसके अलावा अर्हता परीक्षा का मतलब हो गया कि अगर आप फर्स्ट ईयर का फॉर्म भर रहे हैं तो आपको बारहवीं और दसवीं की जो भी मार्क लिस्ट है वो ओरिजिनल बारहवीं की जैसे अर्हता परीक्षा के लिए और दसवीं की जन्म तिथि के लिए। और इसके अलावा अगर मान लो आप जैसे एमए का फॉर्म भरे तो आपको ग्रेजुएशन की जो बी ए फाइनल या बी एस सी फाइनल की जो भी मार्क लिस्ट है उसके जो मूल दस्तावेज है वो आपको जमा कराना है। और इसके अलावा जिसकी फोटोकॉपी और जिसमें अन्य जो दस्तावेज है शैक्षणिक दस्तावेज के अलावा, जैसे इसमें लिखा हुआ कि वर्ग से संबंधित, यानी आप किसी कैटेगरी में है, चाहे आप जाति संबंधित S T, S C, O B C, general, E W S जिस भी कैटेगरी के हैं, या महिला, परित्यक्ता, विधवा वगैरह में जिस भी कैटेगरी के संबंधित है, वो आप अगर कैटेगरी मेंशन करते हैं फॉर्म में तो उससे संबंधित जो भी आवश्यक दस्तावेज है उसकी स्वप्रमाणित प्रतियाँ, यानी आपको सेल्फ अटेस्ट करना है और वो प्रतियाँ आपको जो भी संबंधित महाविद्यालय है वहाँ आपको जमा कराना है। इसके अलावा कुछ नोट दिया हुआ है कि सभी अग्रेषण अधिकारी को सूचित किया जाता है कि आप द्वारा आवेदन पत्र जांच कर विश्वविद्यालय को उपरोक्त वर्णित अंतिम तिथि से दस दिवस में जमा कराएं और नियत तिथि के पश्चात यदि कोई आवेदन जमा नहीं होता है तो इसकी संपूर्ण जिम्मेदारी अग्रेषण अधिकारी और परीक्षार्थी की होगी। यानी परीक्षार्थी का ये दायित्व है कि जैसे ही फॉर्म भरे वो अपने संबंधित कॉलेज में जमा करा दे और कॉलेज है वो अपने आप वहाँ यूनिवर्सिटी में उसको भेज देंगे। और विश्वविद्यालय से संबद्ध महाविद्यालय के प्राचार्यों को इस आशय का शपथ पत्र परीक्षा आवेदन पत्रों के साथ अनिवार्य रूप से देय होगा कि विश्वविद्यालय द्वारा आवंटित सीटों के अनुसार ही नियमित छात्रों से परीक्षा आवेदन भरवाए गए हैं। यानी जो भी रेगुलर स्टूडेंट है उनके लिए महत्वपूर्ण अपडेट है कि आपको पूरा एक महीना मिला हुआ है, यानी जनवरी, पूरे जनवरी माह में तीस जनवरी तक आप बिना विलंब शुल्क के अपना जो भी आवेदन है वो जमा करा सकते हैं। इस संबंध में अगर और कोई जरूरत हुई तो मैं तीस तारीख के बाद में जब जैसे ये फॉर्म शुरू हो जाएंगे तो पूरी डिटेल्स, कितना शुल्क होगा, क्या होगा, वो सारा आपको उपलब्ध करा दूंगा। और ये अगर नोटिफिकेशन है ये भी आपको मैं अपने टेलीग्राम चैनल में उपलब्ध करा दूंगा, जहाँ जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो उससे आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। तो ये महत्वपूर्ण अपडेट थी कि जयनारायण व्यास विश्वविद्यालय से संबंधित जो भी रेगुलर स्टूडेंट है, नियमित जो विद्यार्थी है, उनके जो एग्जाम फॉर्म 2023 एग्जाम के फॉर्म है वो जोधपुर और जोधपुर संभाग के जितने भी जिले हैं, सिरोही को छोड़ करके, सिरोही है वो फुगाड़िया विश्वविद्यालय से संबद्ध है। तो जोधपुर, जैसलमेर, जालोर, पाली और बाड़मेर ये ज़िले हैं जो जयनारायण व्यास से जुड़े हुए हैं। तो उनके जितने भी स्टूडेंट हैं कॉलेज वहाँ के रेगुलर के स्टूडेंट हैं, उन सभी के लिए ये अनिवार्य और आवश्यक सूचना है। तो आप ध्यान रखें, तीस तारीख से फॉर्म भरना शुरू हो जाएंगे और यथासंभव आप जल्दी से जल्दी फॉर्म भरें ताकि वहाँ विद्यालय में आपको जमा कराने में भी भीड़ का सामना नहीं करना पड़े। और अंतिम तिथि तक कई बार क्या होता है सर्वर प्रॉब्लम वगैरह होती है, तो अंतिम तिथि का इंतजार नहीं करें और जितना जल्दी हो सके आप अपना फॉर्म जमा कराएं। तो इसी तरह की अपडेट के लिए चैनल पर बने रहें और इस संबंध में कुछ भी आपकी क्वेरी है तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं यथासंभव उत्तर देने का प्रयास करूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।